Hello everyone, you are welcome on your YouTube channel TheBigha Real Estate. My name is Ajay Narang. आज हम अगेन बात करेंगे signatureglobal की, जो कि अपने लो राइज फ्लोर लेके आ रहे हैं sector 35 on Sohna elevated road south of Gurugram के अंदर। पहले भी मैंने इसके ऊपर वीडियो बनाया था जिसमें मैंने आपको इसकी डिटेल के बारे में बताया था। तो आपको जैसे पता ही होगा कि हरियाणा गवर्नमेंट ने अब फोर्थ फ्लोर ऑन कर दिया और स्पेशली DDJY के अंदर अब आप फोर्थ फ्लोर बना सकते हो और इंडिविजुअल रजिस्ट्री भी पॉसिबल है। तो signatureglobal के पास जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था 140 एकड़ लैंड सेक्टर 35 सोहना एलिवेटेड रोड पे है और 150 मीटर रोड से आपकी अप्रोच है वहाँ से। और ये जो है अपने, क्योंकि अब गवर्नमेंट का डिसीज़न आ चुका है तो ये फोर फ्लोर कॉन्सेप्ट लेके वहाँ पे आ रहे हैं signatureglobal. Although signatureglobal को काफ़ी एक्सपीरियंस है लो राइज फ्लोर का, तो वहाँ पे इनके पास जो है, uh, जैसे कि मैंने आपको बताया 140 एकड़ है, तो इसमें जो कॉन्सेप्ट इनका रहेगा बेसमेंट का नहीं रहेगा, stilt plus four floor development रहेगी, जैसे कि नॉर्मली बिल्डर फ्लोर में आपकी रहती है, बट ये गेटेड है जिसमें आपको एमिनिटीज़ भी मिलेगा, क्लब House भी मिलेगा और भी जितनी सारी स्पेसिफिकेशन है चीज़ें हैं वो जैसे जैसे बिल्डर रिवेल करेगा मैं आगे अपने चैनल पे डाल दूंगा। सो आज ये वीडियो बनाने का पर्पज़ यही था कि इसमें इस प्रोजेक्ट के अंदर जो दो अपडेट आए हैं जिनके ऊपर हम बात करेंगे। जैसा कि मैंने आपको बताया जो कॉन्फ़िगरेशन अभी इनका बड़े साइज़ की रहने वाली है वो थ्री बी एच के की रहेगी, three B H K plus three washroom plus puja room या सर्वेंट रूम भी आ सकता है। और जो साइज़ आपका रहेगा 1500 से 1600 स्क्वायर फीट का साइज़ रहने वाला है। और इसमें क्या है कि एक इंपॉर्टेंट अपडेट ये है कि कुछ अपनी लिमिटेड यूनिट, जी हाँ मैं लिमिटेड यूनिट की बात कर रहा हूँ जिसमें 5% से लेके 10% तक इनकी टू बी एच के की यूनिट भी आने वाली है, जिसका बजट आपका कम रहेगा। सो जो टू बी एच के देख रहे हो तो वो भी जो है इसके अंदर आप देख सकते हो। जैसा कि मैंने बताया लोकेशन काफ़ी अच्छी है, बिल्डर भी ठीक है, बट लिमिटेड यूनिट है टू बी एच के की। ऑल्दो अलॉटमेंट के चांसेस कम रहेंगे बट आपका बजट कम है तो आप जो है टू बी एच के के अंदर जो है देख सकते हो। बाकी जो दूसरे अपडेट की मैं बात कर रहा हूँ, दूसरे अपडेट में क्या है कि इसके अंदर इंस्टीट्यूशनल प्लॉट भी लेके आ रहे हैं, बट वो प्लॉट छोटे साइज़ के नहीं रहेंगे। जैसे कि आपको पता है कि इंस्टीट्यूशनल प्लॉट आपके 300 square yard, 500, 700, 1000 square yard, so बड़े साइज़ के ही रहेंगे, 500 गज, 700 गज, 1000 गज। और इसमें जो रेट की पॉसिबिलिटी है वो 90,000 से 1 लाख के आसपास पर स्क्वायर यार्ड के आसपास की पॉसिबिलिटी है। तो दो ये जो इम्पोर्टेंट अपडेट है, एक टू बी एच के की लिमिटेड यूनिट लेके आ रहे हैं, दूसरा इंस्टीट्यूशनल प्लॉट भी लेके आ रहे हैं। रेट मैंने आपको बता दिया, तो अगर आप इन दोनों में भी इंटरेस्टेड हो तो आप बात कर सकते हो। सो अब मैं आपको ना इसकी लोकेशन भी दिखा देता हूँ, साइट व्यू भी करवा देता हूँ और कनेक्टिविटी भी दिखा देता हूँ। सो लोगों का, जैसे मैंने लास्ट वीडियो में भी देखा था कि लोगों के कमेंट आए थे कि लोकेशन आप काफ़ी बड़ी जो है वो दिखा देते हो ड्रोन के थ्रू। एक्चुअली मेरे हिसाब से देखो, बिल्डर भी आपको देखना चाहिए, आपको जो है उसकी एमिनिटीज़ भी देखनी चाहिए, कितने एकड़ में प्रोजेक्ट आ रहा है, जो भी आप देखते हो, जो भी आपके चेक पॉइंट है। बट मेरे हिसाब से आपको जो प्रेफरेंस देनी चाहिए लोकेशन की।
लोकेशन अगर आपने नहीं समझी तो फिर अगर आप उस प्रोजेक्ट में जा भी रहे हो तो I don't think कि आपको कोई, क्योंकि लोकेशन एक मेन होता है आपको किसी प्रोजेक्ट को सिलेक्ट करने का। तो मैं ये नहीं कह रहा कि आप बिल्डर को भी ना देखो, या बिल्डर को भी देखो, आप जो है दूसरी चीज़ें भी देखो, बट लोकेशन जो है आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होनी चाहिए। तो इसलिए मैं क्या करता हूँ, खुद जाता हूँ वहाँ पे लोकेशन देखता हूँ और अगर मेरे को लोकेशन समझ आती है तभी मैं प्रोजेक्ट लेके आता हूँ। तो लोकेशन तो काफ़ी अच्छी है और आप चाहे कहीं से भी हो, चाहे इंडिया से हो, डोमेस्टिक हो या इंटरनेशनल बैठे, इंटरनेशनल कहीं भी बैठे हो आप, तो मैं आपको अब लोकेशन ओवरव्यू करवा देता हूँ और एक बार चलिए चलते हैं, हम लोकेशन देख लेते हैं। सो चलिए पहले मैं आपको कनेक्टिविटी दिखा देता हूँ। ये सामने जो आप मेन रोड देख रहे हो ये आपका है सोहना एलिवेटेड रोड और ये जो बैरिकेटिंग हो रखी है यही आपके अंदर साइट है। सो ये जो सामने सोहना एलिवेटेड रोड है और इधर आप देख रहे हो जो बिल्डिंग है वाइट कलर की, ये आपका कंट्री इन होटल है। और राइट साइड जिस तरफ ये कार मूव हो रही है सीधा आ जाता है आपका राजीव चौक। यहाँ से आपको राजीव चौक जाने में लगेंगे 10 से 12 मिनट, क्योंकि मैंने एक वीडियो बनाया है जिसमें राजीव चौक से लेके टिल सोहना एलिवेटेड रोड तक 17 मिनट के अंदर आप आ सकते हो राजीव चौक से सोहना एलिवेटेड रोड तक, जो कि राइट साइड टोल से भी आगे 5 मिनट और पड़ता है। तो 10 से 12 मिनट आपका राजीव चौक है, उससे पहले आपका 7 से 8 मिनट में आपका आप जो है वाटिका चौक भी जा सकते हो। और वाटिका चौक से फिर आप चाहे द्वारका एक्सप्रेसवे जाना हो, इधर आपको गोल्फ कोर्स एक्सटेंशन रोड जाना हो, ईजिली जा सकते हो। ऑल्दो एक रोड और भी गोल्फ कोर्स एक्सटेंशन रोड से एक्सपेक्टेड है जो सीधा के एम पी एक्सप्रेस वे तक जाएगी बैक साइड से, जो एक तरह से आ, सोहना एलिवेटेड रोड के पैरेलल रोड होगी, वो अभी फ्यूचर में आनी है और देखो कब आती है वो रोड। ये आपका सीधा चला जाता है आ, सोहना साइड और पाँच मिनट के डिस्टेंस पे आपके सोहना एलिवेटेड रोड ख़त्म हो जाती है। लेफ्ट साइड फोर फाइव सेक्टर है जहाँ पे डी डी जे वाई की काफ़ी प्लॉटिंग भी और काफ़ी अफोर्डेबल भी वहाँ पे आए हैं। और उस तरफ आपका central park, Godrej nature plus, signature park one two three four five और डेवलपमेंट है। और ये आपकी नीचे आ जाती है साइट, जितनी इस तरफ मार्केटिंग हो रखी है, अप्रोक्स 140 एकड़ की साइट है, जिसमें अभी ये फर्स्ट फेज़ के अंदर ये लो राइज डेवलपमेंट लेके आ रहे हैं, जिसके बारे में हम आगे बात करेंगे। और जैसा कि मैंने बताया कि आप देखोगे चारों तरफ से आपका जो है अरावली आ जाता है पूरा, और काफ़ी अच्छी ऑक्सीजन आपको यहाँ पे मिलने वाली है, क्योंकि पोल्यूशन काफ़ी कम रहने वाला है आपका यहाँ पे, भले ही आसपास डेवलपमेंट भी चाहे आ जाए। ये आपकी कंप्लीट साइट आ जाती है।
आगे आप जाओगे तो दो ऑपरेशनल आपको यूनिवर्सिटी मिल जाते हैं, स्कूल ऑपरेशनल मिल जाते हैं। आप देख सकते हो कितना ब्यूटीफुल व्यू है। और इधर ये सारा पीछे जो आप हिल देख रहे हो ये सारी अरावली है। एनजीटी का बैन रहता है, आप यहाँ पे कंस्ट्रक्शन नहीं कर सकते। ऑल दो इलीगल थोड़ी बहुत कंस्ट्रक्शन फिर भी होती रहती है, बट आप देखोगे तो कोई कंस्ट्रक्शन आगे नहीं होने वाली। ये अरावली यहीं की यहीं रहेंगी। सो ये ओवरऑल साइट आपका व्यू आ जाता है। 140 एकड़ की साइट है और कनेक्टिविटी भी आपकी मेन सोहना एलिवेटेड रोड से आपकी मेन कनेक्टिविटी आ जाती है। आगे आप सीधा central park, Godrej nature plus इधर चले जाते हो। तो ये जितनी भी आप साइट देख रहे हो ये सिग्नेचर की साइट है, न्यू प्रोजेक्ट की, लो राइज की।
सो ये थी इसकी लोकेशन, कनेक्टिविटी और मैंने आपको साइट व्यू भी करवाया। सो बिल्डर जो है फर्स्ट फेज़ के अंदर 600 यूनिट लेके आ रहा है और मल्टीपल फेज़ आगे लेके आएगा। सो अगर आप इन्वेस्टमेंट पर्पज़ के लिए फर्स्ट फेज़ में आप एंटर करते हो तो definitely you will get the benefit. बाकी EOI का प्रोसेस ऑन है, EOI के प्रोसेस के लिए आप मेरे से बात कर सकते हो। EOI प्रोसेस के थ्रू जो है आप अच्छे से अच्छे यूनिट बुक करवा सकते हो, बट उसके लिए आपको जल्दी एक्शन लेना पड़ेगा क्योंकि काफ़ी अच्छा प्रोजेक्ट है, काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स बिल्डर को मिल रहा है और काफ़ी टाइम के बाद जो है फोर फ्लोर एक बजट रेंज में आते हुए लग रहे हैं। बाकी जो भी दो इंपॉर्टेंट अपडेट थे मैंने आपको कर दिए है। बाकी इस लोकेशन, इस प्रोजेक्ट से रिलेटेड आपको और कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए, नंबर फ्लैश कर आप मेरे से बात कर सकते हो। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना और जो भी आपका रिलेटिव या कोई फ्रेंड इस बजट के अंदर देख रहा है अच्छी लोकेशन में, तो आई थिंक आप उस, उसके साथ ये वीडियो शेयर भी कर सकते हो। बाकी वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक एंड शेयर करके जाना। मिलते हैं एक नए प्रोजेक्ट के साथ। Bye bye.